स्वागत्त है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टेडी विद अमन कुर्मी तो आज हम अपना सावले सपनों की याज चैप्टर कंटीन्यू करेंगे जिसमें हमें आज कुछ पैसे दिये जाएंगे यानि आपको कुछ गद्यांज दिये जाएंगे और उसी परधार तो प्लीज चानल कोसब्सक्राइब जरूं करें आप साब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करें तो चल्य शाप करते हैं सबसे पहले हमें इस पैसे को पढ़ लेते हैं इस पर वेस कोशन है पांच यसे से स्थम करने लेगा का तो प्लिज से तो सुँ से पहले हम इस पैसेज को पढ़ लेते हैं फिर इसी पर वेस कोशन है पांच एजी से जो की विकल्प में भी आपको दे रखें तो वह और एजी हो जाएंगे आपको तो एक बार देखते हैं इस जूम में आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली अपने कंदु पर सेलाल नियों की उस परवन पक्षी की तरह प्रक्रती में विलीन हो रहे हैं जो जिंदिकी का आखरी गीत के गाने के बाद मौत की गीत में गोद में जा बसा हो कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धरकन देकर भी लोटाना चाहे तो वैं पक्षी अपने सपनों की गीत दोबारा कैसे गा सकेगा पैसेज बुक में से दे रखा है चाप्टर के अंदर से यह आपने चाप्टर पढ़ा है तो आपको यह इंट्रोडक्शन वीडियो में भी आपको नहीं बताया था अंतिहीन सफर का आश्य है, अंतिहीन सफर का मतलब होता है, बहुत बहुत लंबी यात्रा, मिर्तियों के उप्रान अंतिम यात्रा, जंगलों में भटक जाना, हुजुम में आगे चलना, तो अंतिहीन यानि जाब आपका अंत हो जाए, तो यानि अंत यानि मिर्तियों, तो मि ठाग एक अंधे पैसे लेके जाते हैं वो अंतिहीन सफर होता है तो यह आपका ख़ा ऑप्शिन करेक्ट हो जाएगा अंतिहीन सफर का आश्य है एक ऐसी आत्रा जिसका कभी अंत्रा हो लेकर ने साली मंदिल की मिर्तु के उपरां उनकी शाव यात्रा करवरन करते समय इसका प बसे जा रहे थे या मौत के आगेश में चले जा रहे थे तो वह मौत के आगेश में चले जा रहे थे पलायन मतलब क्या होता है भाग ना होता है अपने जगे छोड़के भाग जाना तो मौत के यानि वह अपनी जगे छोड़के मौत के आगेश में चले जा रहे थे यानि म यम मली का संबंद कैसा था तु प्रकृति भी निगे विज्ञ ऐस crimes करना चाते जह भी कलत ऋलबकर तो यह आपका housekeeping कर रिंह साली मली प्रकृति में हूचुके थे उन्होंने cción watch की एक हेलती दुनिया अपने चारो और बसा रखी थी और उसी का आत्में हिस्सा बनकर रहना जाते थी चौथा प्रिश्ण है सावले सपनों की गीत गाने का तातपर है अपने पसंदीदा कारे करना नींद में गाने गाना गानों में सपनों का वरंड करना या छूटी बाते करना, तो सपनों की गीत गाने का अर्थ है, अपना पसंदीदा, यानि जो कारे हम करना चाहते हैं, वो करना, हर येक्ती सपने दीखता है, और जीवन भर उन्हें पूरा करने का प्यास करता है, उस सपने से संबंदित प्रते कारे को करने में उन्हें आनंद वह वन पक्षी की तरह प्रक्रती में विलीन हो ते व्याक्या सालीम हली जीवन भर पक्षयों की खोज में लगे रहें उनका जीवन पूरी तरह पक्षिकों को समर्थ पिता लिसले लेखक ने उन रिख्यक की संग्यात दी है तो इस वीडियो में बस इतना ही आज हमने एक पै तक सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ज्यादा से ज्यादा दोसक साथ शेयर जरू करें और प्लीज वीडियो को लाइक जरू करेंगा थांक्स वोचिंग गयों बैबे गाइस